शनि ग्रह को लेकर कई मिथ जो है वो प्रचलित है। सबसे बड़ी मिथ जो प्रचलित है वो ये है कि शनि ग्रह जो है हमारे जीवन में बहुत ही खराब करते हैं, मतलब डिस्ट्रक्शन लाते हैं। तो इस प्रकार की भय या भीति की कोई स्थान नहीं है ज्योतिष में। शनि ग्रह जो कालपुरुष की कुंडली है उसमें दशम अर्थात कर्म भाव और एकादश अर्थात उपार्जन भाव के स्वामी होते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, यदि हम शनि ग्रह को देखें तो वो सप्तम भाव में उच्च का होता है, अर्थात तुला राशि में उच्च का माना जाता है और मेष राशि में जो है वो नीच का होता है। अब मेष राशि क्या है? यदि काल पुरुष की कुंडली को देखें तो मेष राशि जो है वो लग्न माने जाते हैं, अर्थात लग्न भाव में शनि नीच का होता है। सेवेंथ अर्थात दूसरों के साथ इंटरेक्शन करना, जाया भाव जहां है वहां शनि उच्च का हो जाता है। तो स्वाभाविक रूप से एक जो सिद्धांत यहां से निकल के आते हैं वो ये कि यदि आप दूसरे लोगों के साथ अच्छे इंटरेक्शन करते हैं, यदि आप अपने जो स्वाभिमान है, जो अहम है, उसे त्याग देते हैं तो शनि ग्रह अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। परंतु यदि आप अहंकार करते हैं, ईगोइस्टिक नेचर के हैं, तो शनि ग्रह जो है वो आपके लिए बाधा स्वरूप बन जाते हैं। शनि ग्रह के बारे में कहा जाता है कि यमाग्रजम अर्थात यमराज के अग्रज है, मृत्यु के देवता भी जो है वो शनि ग्रह है। नाड़ी ज्योतिष में शनि ग्रह को मृत्यु के देवता माने जाते हैं, अर्थात कोई व्यक्ति जन्म के बाद कब मरेगा, कब उनकी मृत्यु होगी, ये सारे जानकारी जो है वो शनि ग्रह पहले ही दे देते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, जैसे कि दशम भाव और एकादश भाव, अर्थात आप जीवन में जो भी कर्म करते हैं, कर्म से संबंधित जो भी आपके एक्टिविटीज होते हैं, साथ ही साथ जो आप उपार्जन करते हैं, जो लाभ भाव है, उस पर शनि ग्रह का ही नियंत्रण होता है। इस प्रकार यदि आपकी कुंडली में शनि ग्रह अच्छे स्थिति में हो, अर्थात वो उच्च का हो, अपने मूल त्रिकोण राशि या अपने स्वराशि में हो, तो ऐसे स्थिति में जीवन में कर्म के क्षेत्र में, लाभ के क्षेत्र में जो है वो आपको काफी हद तक मदद करते हैं। परंतु वही शनि ग्रह यदि छः, आठ या द्वादश भाव में चले जाए या फिर नीच का हो जाए, तो ऐसी स्थिति में चाहे वो कर्म के क्षेत्र में हो या फिर डे टू डे एक्टिविटीज, बहुत सारे प्रतिबंधकताएं, बाधाएं जो है वो बिल्कुल आती रहती है। देखिए, दान हम यदि आपको बताएं कि शनि के जो वस्तुएं हैं वो आप दान में दे दें, तो वो सही रूप से आपको सही मार्गदर्शन करवाना नहीं होगा, क्योंकि शनि यदि मेष राशि में है अर्थात एरीज में है या फिर सिंह राशि में या फिर धनु राशि में बैठ जाए, तो ऐसे स्थिति में शनि ग्रह के लिए दान देना सही नहीं रहता। ऐसे स्थिति में शनि ग्रह की जो आराध्या देवी है दक्षिणा काली, उनकी हवन यज्ञ करने से सबसे बढ़िया फलित जो है वो मिलता है, अच्छा रिजल्ट जो है वो मिलता है।
फिर यदि स्थिर राशि में या फिर हम कहें कि पृथ्वी तत्व वाले राशि में अर्थात वृषभ में यदि शनि ग्रह बैठ जाए तो ऐसी स्थिति में आप नीलम दान में दे सकते हैं। शनि यदि वायु राशि में बैठ जाए तो ऐसी स्थिति में आप शनि ग्रहों का मंत्र चारण या हर शनिवार का उपवास रख के फिर शनिदेव की पूजा अर्चना करें तो शनि ग्रह से संबंधित जो भी पीड़ा आपके जीवन में है वो शांत हो सकते हैं। परंतु शनि ग्रह यदि जल राशि में अर्थात वृश्चिक, कर्क या फिर मीन राशि में बैठ जाए तो ऐसे स्थिति में ना तो हवन, ना नीलम दान या फिर ना जो है मंत्रों का उपचार काम करेगा। यहाँ सिर्फ और सिर्फ आपको शनि ग्रह से संबंधित जो भी वस्तुएं हैं अर्थात आपकी कुंडली में जिस प्रकार की इशारे है उसके हिसाब से आपको दान करना पड़ता है। मैं आज आपको एक ऐसा मंत्र बताऊंगा शनि ग्रह के बारे में। मंत्र मतलब सीक्रेट तथ्य। मंत्र ये नहीं कि ओम शं शनिश्चराय नमः, ऐसे मंत्र नहीं है। मंत्र that is a secret thing. क्या है? सबसे पहले तो आप ये प्रयास करें कि लोहे का कोई काला घोड़ा या फिर कोई काला गाय कहीं से प्राप्त कर लाए, छोटा सा साइज का भी हो, लोहे के बने हुए काले घोड़ा या फिर काला गाय जो है वो कहीं से प्राप्त कर लीजिए। और शनिवार के दिन, शनिवार के दिन रात को नहीं, अपराह्न में नहीं, बिल्कुल दोपहर में यदि आप वो किसी को दान दे देते हैं तो शनि ग्रह से संबंधित जो भी परेशानी है वो आपके जीवन से बिल्कुल समाप्त हो जाएंगे। ये सीक्रेट मंत्र जो है याद रखिए और इसे करने की प्रयास कीजिए और इसको करने के बाद देखेंगे कि आपके जीवन में बड़ा अद्भुत चमत्कार जो है वो आपको दिखने को मिल जाएगा।